तु पुझाबी पाशा सिख्या दे सूतर अपनी लाश्ट जमात सीगी , जी देवेचे पुझाबी पाशा सिख्या सूतर तेसे दांता दा आपा थोड़ा थोड़ा कमपैरिजन ही कीता सी दो चार घल्लां देवेची आपनु पता लग्या सीगा पंजाबी पाशा सिख्या दे सिदांत पंजाबी पाशा सिख्या दे सूतर इना दे विच की फर्क है वी सूतर है जड़े उना दे विच कोई तबदीली आपा फर्क नहीं कर सकते पर जड़े सिदांत है उना दे विच आपा तबदीली कर सकते है उना पगल कर दे हैं जी साड साधετε कषterror चार ऑब्रक्रकर के अपन अपन्गा बोलदेंगी ठीक है साधे पाशनक नब्हल न पड़न लिखन अनदकर एही है साधे पाशनक नखेस जार रहत चार थे उन posts औरन रहते हैं पोओं अन्मीा करएटला ऑश्कर मैं साधा ऐंद्ब सट्राइज ऑवक्र Tahar उस तो बाद आगया जी साड़ा सुनना बोलना उस्तो बाद पढ़ना आते लिखना जे आपाँ विदियारती ति पाश्विकास अपाँ देखना होवे ताउ ओ दिवेच की है विदियारती की करदा है सुनन ते बोलन दुनों कोशलो दे नाल नाल चाला दे है ते पढ़ना ते लिखना दुनों कोशलो दे नाल नाल चाला दे है हाँ इन दा क्रम एही रेंदा सुनन दा मतलब है गा सुन के समझणा सुनन दा मतलब सब तो इंपोर्टेंटा परशन बड़ी आज़ी पुच्छा जानदा सोनदा मतल्व की है भी कि अकला सोनदेना गालनों जा सोन के समझळा क्योंकि कही मेरी गालना सुनीता जान दी है पर उस नू समझया नहीं जान जिना टाइम ओस चीजनू समझिया नहीं जावेगा ओना टाइम होगा लो जड़ा कोशल जड़ा सुन कोशल दा विकास नहीं होगा सुनन कोशल दे विकास विच दो गला होनियां बहुत लाजमी जरूरी हन केडियां केडियां एक सुनना एक समझना पहला सुनना फेर समझना पहला सुनना फेर समझना विद्यारती सुनके गालनों समझ रहा है ता एदा मतलब की है कि उस दे बुलन कोशलदा पर जड़ा विकास है ओ होवेगा अगर इकल्ला सुन रहा है उस गालनों समझ नहीं रहा ता उद्यारती होगा उस दे बुलन कोशलदा विकास नहीं होगा एक गाल थोड़ी याद रखनी है तुसी बस ओई ये है बाकी में जाड़ाई थे है सुन के समझना जिनाचर विद्यार थी सुन के समझेगा नहीं उना टाइम विद्यार थी दे जिड़ पाशा दा विकास है जिड़ा ओह अरंब नहीं होगा क्योंकि पाशा दे विकास दा अरंब सुन कोशल तो शुरू होंदा है अरंब कितों होंदा है सुन कोशल तो इस करके चोटी ते जिड़ा कोशल है पहले नमबर ते किड़ा होंदा है ओंदा साड़ा सुनन का उशल फेर साड़ा बोलन फेर साड़ा पढ़न ते फेर साड़ा लिखन का उशल होंदा है एदे वेच गल्ना तुसी थोड़ीया निया समझना यो प्रशन एग्जामीनर आप होन पिछला रीट जेडी कैंसल होई आपने पावान परगट नहीं कर रहा अगर कोई बोल रहा है पर पावान परगट नहीं कर रहा कभना की इस ठेकर के बोलना है और अरथ युक्त शब्दा नों बोलना है बोल के पावानॉ प्रगट करना प्रगट करना हाँ जी ठीक है गाल समझे के प्रगट करना हो पावानु भी प्रगट करना है नाल नाल उस्तो बाद आ गया जी पढ़ना ना मतलब होंदा है पढ़ के पावानु ग्रहन करना पढ़न दे नाल नाल की करना देखो कला पढ़ना नहीं आओगा ओदे नाल एक चीज आओग Grehend Vxy करना है पढ़िया हुया GUYPI करना है तोस्तो बाद आ गया जी लिखना है ते फिरिम आ के प्रगट करना है इन्से ही नाल को शगलां करना है जिडिगान नाल चाल दियां है लिखन दे नाल की करना है लिखके के अपने पावा नू प्रगट करना है होण इते तुसी देखलो जी असी पावा नू दो तरीके नाल ग्रहन कर दे ते दो तरीके नाल प्रगट कर दे पाव ग्रहन करन्दे दो तरीके ते पावा नू प्रगट करन्दे दो तरीके हन देखो के में हन जी सब तो पहला ता पाव ग्रहन करना पाव ग्रहन करन दे वेच कीयों दा पाव ग्रहन करना एदे वेच देखो जी दो तरीके आई पावनू ग्रहन करन दे किसे दे कई होई गालनू किसे गाल दे मतलवनू जे ग्रहन करना ता दो तरीके नाल होगा एक केड़ा होगा दूसरे दे पामानु ग्रहन करती है सुनके एक तरीका था आहा ते दूसरा है गाजी पामानु ग्रहन करना पढ़के सुनके ते पढ़के दूसरे दे पामानु ग्रहन करना अगर बच्चा पामानू ग्रहन कर रहा है पर पामानू प्रगट नहीं कर रहा ता जिन्नाचेर अपने पामानू प्रगट नहीं करूगा सानू इस गल्दा पता नहीं लगूगा कि बच्चे दी बच्चे देवेच पाशाधा विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है होड़ी ते देखो जी पावानू की करना है प्रगट करना है जदो मन दे पावानू प्रगट करना होए ता प्रगट करनदे हागिया जी दो तरीके पावानु प्रगट करन्दे है गया जी दो तरीके केड़े केड़े एक ते है गया जी बोलके एक तरीका ता है जी साड़ा बोलके एक तरीका है गया जी साड़ा लेखके एक तरीका है गया जी साड़ा लेखके एक बोलके ते एक लेखके दो तरीके नाड़ असी आपने पामादा प्रगटा कर सकते हैं होन आपना है तही है भी जेड़े साथे चार कोशल है एक नमबर ते आप या सुनन कोशल दो नमबर ते साथा आप या लिखन कोशल तेन नमबर ते साथा पढ़न कोशल ते चार नमबर ते साथा लिखन कौशन है होण एदे वेच वी गालत उसी एक समझनी है देखो जी पाशादा विकास कले ग्रहन करन तक सीमित नहीं है जिनाचर विद्यार्थी उस चीज नूँ ग्रहन कीती होई नूँ प्रकट नहीं करेगा अपने विचारानों ओना टाइम पाशादा विकास नहीं होएगा आ संपूरन डाइग्राम देवेच पाशादा विकास छुपया होया है एस संपूरन डाइग्राम देवेच की चीज है वही ते साठीफ़े शीना चारे कउशणा दे साड़ होगा मतलब कि यह जदो आपा अनुपात अते क्राम दा सिदांत पड़या सी ओदे विचाहा अपा ही गल कीती सी के साड़े जड़े चारे काउशला सुनना बोलना पढ़ना लिखना इना दा एक अनुपात होंदा एक इना दा क्राम होंदा है उन्हा उस कृमनू ता निरगजारिक करना है उसे क्रामनू हीता आपा उते लहके चलना है ते साड़े पाशावजानिया ने दा क्राम की रख्या सुनना बोलना पढ़ना लिखना नई बच्चे दा पाशाव nat विकास सकूल तो नहीं शुरू होंदा बच्चे दा पाशा विकास ता उदे करतो ही जदो उसने उदी माँ दे आड़े दोड़े तो ही शुरू हो गया उदा पहला आदे अपके जड़ी उदी माँ है ता उदो की है उदो बच्चे दा पाशा दा विकास हो रहे है सब तो पहला का महो की कर रहे है सोन रहा है सोन रहा है उस्तोबाद की कर रहा हो बोल रहा है सोन के गालनों बोल रहा है होन देखो जी होन आपनों ठीक है पता लग रहा है भी बच्चा गालनों सोन रहा है ठीक है गुड सही गाल भी बच्चा गालनों सोन रहा है सोन के अगर बोल नहीं रहा है उस ते रियक् नहीं कर रहा प्रतिक्रिया नहीं दे रहा तो इधा मतला बच्चे दे पाशादा विकास नहीं हो रहा प्रगटा कोशल देया प्रगटा जड़ा है गया ना प्रगट करना आपने पावानू प्रगट करना जिनाचर विद्यार्थी बच्चा अपने पावनू कारदे वेचे एक छोटा बच्चा भी जना टाइम आपने पामानों प्रगट नहीं करूगा जिना चे र बोलूगा नहीं आपानों इस गाल्धा पताई नी लगऊ भी बच्चे देवेच पाशा दा विकास हो रहा है के नहीं हो रहा बच्चे दा पाशा विकास वो दे प्रगटा कौशलते निर्परकारदा ते क्योंकि पाश्याजेडप गाते यदिया इककेडा यू gamers एक साधी पाशादासी के दिनिया जी लेखेत रूपा ठीक है जी गाल समझ गए जी सर्ट वाड़ी अच्छा अगे उन मोखिक रूप देवे चीता होंदे या सुड़ना ते बोलना ये दोनों मोखिक प्रती क्रियावा आता है सुड़ना ते बोलना हाँ सुड़ना ते बोलना दोने केडिया है मोखिक पर क्रियावा है मोखिक मतलब मोख मोख दे नाल की करदा बन्दा बोलदा है ते ओदे वेच की है देखो बोलूगा ते ओदे ही जदो सुड़ूगा अगर कोछ सुड़िया ही नहीं बच्चे नहीं ता बोलूगा की कुछ भी न बोलूगा क्योंकि उदे पाशादा विकास नहीं होया अजदर और शब्दावली अजदर ट्रांसपर नहीं होई इनु क्या जन्दा है मोखिक कोशल मोखिक रूप उस्तोबाद जी लिखे तो मोखिक रूप आई दा पर मोख रूप है पहला रूप पाशा साथ तो पहला पहला ही साथ जो क्यांविक पहला है अच्छा पाशा दे मौखिक रूप दा विकास पाशा दे ओंग आ आप living ऊप पावि बदल के देख लेकर ये वदीग ये भदियो चलो ठीका, हुँआ, मौखीक रूप दाविकास हो तां, बचचे दा करदे वेची हो जन्दा, करदा वातावरन ही यह मेंदा हो जन्दा, करदा, करदे वातावरन दे वेच्च, हां, करदा वत्ता वरन ही बच्चे नू पाशादा मौकिक रूप सिखा दिन्दा है करदा वत्ता वरन इनू क्या जन्दा है गैर रस्मी सिख्या गैर रस्मी गैर रस्मी गैर रस्मी सिख्या इनू क्या जन्दा गैर रस्मी सिख्या अच्छा अई थे पाशा दा मोखी के विकास दा होदा कर देवेच ही हो गया जदों बच्चा स्कूल वेच जानदा है उदों बच्चे दा मोखी के विकास होया होंदा है मतलब सुनन ते बोलन दोनों कोशलों दे विक्सित होई होंदे हान सुणना आते बोलना सुनना आते बोलना दुनो। परो हैकड़ी रूप देवेच्चा गयर रस्मी रूप देवेच्चॉन अपका गल कर दें जड़ी सिक्ख्या। लिखत जिड़ा हैगा पाशाधारूप ओदास हाड़ा सबन्द हैगाज स्पूली सिख्या देनाा ग्यूर्वां आपन जीन्म nach शूर्मी सिख्या हां जी रिख्या जीरी है ओदेवेच कीए विदियारती दे लिखन कोशलदा विकास हुड़Qué लिखन कोशल दा विकास हुन्दा है जदू ता ओदे वेच की हुन्दा है दो चीज जा बच्चा सिखता है एक पढ़ना ते एक लिखना एक पढ़ना ते एक लिखना दोने कोशला दा विकास है अई थे हुन्दा है जी लिखत कोशल दे वेचे भी एमें ही है ना लिखे होई नो पढ़ना भी कोज लिखे इदा इदा सबन्द है और एप आशादा मौखिक जा प्रमुक जा पहला रूप है एदा एक नाम होर लिखे आ जानदा है मैंनो याद आ गया मैं के ना भी एवी तौनो लखाई दमा आ ठीक है चलो देख दें हाँ और तमा वड़े वड़ेच लिखूंगा क्योंकि यह बहुत कामदी चीज है पाशादे आ जो रूपा नहीं गाल मैं इत्थे गाल मैं हाँ पाशादे रूप ओहो आता बड़ा खातर ना घरांगा होई यह रहन करने हैं मैं कि ना आई ठीक है हाँ रूप पाशादे आपके नहीं जी दो रूप है साड़ी पाशादे एक है गया जी मौखिक रूप एक साड़ी पाशादा है गया मौखेक मौखिक रूप एक साड़ी पाशादा कहने जी है गया लिखित रूप लिखत रूप लिखत रूप मौखिक रूप दे विच पाशा हमेशा तुनी आत्मक र रूप माखिक रूप जा मैं थल्ली नाम लिखी जाओंगा इदी सारे दूसरा नाम दा हुंदा है तुनिया आत्मक रूप तुनिया आत्मक अच्छा एदा नाम भी कुछ हैगा बेलकुल जी एदा दूसरा नाम है लिपी बादरूप क्योंकि लिखन दा सबंद हैगा जी तु न्यादे नाड ते बोलन दा सबंद हैगा जी बोलन दा सबंद हैगा साड़ा, लिखन दा सबंद हैगा साड़ा, सौरी, मैं दवारे बोलता है, दवारे, लिखन दा सबंद हैगा साड़ा, लिपी दे नाल, ते साड़ा जड़ा हैगा, बोलन दा सबंद, ओ हैगा साड़ा, तुनिया दे नाल, मौकिक रूप दा सबंद, त चांदे पढ़ना ठे लिखना हां ते यह दे वैचा तुन्यादे वैचा तुन्यादे वैकास बचे ला ऑध वीच होंना डॉन पढ़ना ठे लिखना ये पाशादे रुपांदी आपां गाल कीती है जी हां जी होना आपा देख दें साथे पाशा दे चार कौशन चार कौशना नाम कई वरी चार योगतामा भी लिख देंदा एबिलिटी कई वरी योगता जी नू पंजाब बीच कह दें आपां हिंदी देवेचे योगता उदा भी लिख दें चार योगतामा एक कोई गाला है कि सुणना आते समझना बोलना पढ़ना आते लिखना देखो जी हुण इते गाला गिया देखो लो मैं हो एक डाइग्राम हो बनाया हो या सिगा जी देवेचा जी पाशा जिड़ी हो विचार विटांदरा संपरेखन आदान परदान जा कम्य इन्नीकेशन दा सब तो उत्तम सादन किया जी पाशा अगर आपकिसे देनाल संपरेखन करना आपने विचारा दा अदान परदान करना ओ स्थिती देवेचा साथे कोड़े एक माध्यम जरिया होना चाहीदा है ओ किया जी साथी पाशा पाशा दी एक कौमन जी पर बाशा हो हैं भी पाशा जरी हो सादे विचारा नो परदा एक माध्यम है जरिया है हम आ अगया जी मिचार वटान दरा हुंदा जी कहनदे दो, तरह देंहाल विचार वटांदरे देवेच की चीजां होनगे कि हमातवानों दैसीस एक गालव किए विचार वटांदरा उना टाइम सफ जा एक होगी ग्रहन करना एक होगी साधी ग्रहन करना ते एक होगी साधी प्रकट करना ग्रहन करन दे दो तरीके जी सुनके ते पढ़के दूसरे दे पावाजा विचारा नू अपा जे मौखिक रूप दे वेच ग्रहन करना ता सुनके ग्रहन कर सकते हैं जे आपां दूसरे दे पावानू मौखिक रूप वेच ग्रहन करना है ता ओदे नालकी असी मौखिक रूप वेच ग्रहन करना है ता सुनके कर सकते हैं दूसरे दे पावानू जे लिखत रूप विच ग्रहन कर सकते हां ता ओपाँ पढ़के ग्रहन करांगी यह आगया जी लिखत रूप देवेचे समझ रहे हूं ने इस गालनू हां उस्त बाद आगया जी पावानू प्रगट करना प्रगट करन दे तरीके जी बोलके अगर मौखिक रूप विच ग्रहन आपने पावानू प्रगट करना ता ओगया जी बोलके प्रगट कर सकते हैं यह आपाँ आपने विचारानू पावानू लेखत रूप देवेच प्रगट करना ता ओधे वास्थे सानू शभधान दी जड़े साधी लिपी है ओधे जड़ा लिफिक दिनागुं भात्राबूस सब्सक्राइब दीजिए न ferry लिचार मेंगार लुग संग्र कौशल सबस्हें कोशल संखक आते समझ के पावानू ग्रहन करना देखो दोचीजाता चली याँदिगा है दो ची जाता मतलव चली याँदिगा है स्बस्त्तु ना अते सम्झणा में से लना अते सम्झणा अना आड़ा गीहன करना सम्झणा ते ग्रहन करना दोनु किर्यामा जुडिया होई हैं अगर सम्झ रहा ता मतलब ग्रहन कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है दे विच हाँ जी अगे बोलन कोशल दे विच देखलो बोलके जा गालबात राही पावानू प्रगेट करना पढ़न कोशल देविच होंदा है पढ़के जा वाचन करके पढ़न दा दूसरा नाम अपा वाचन भी कहने है हाँ पावानू ग्रहन करना लिखन कोशल दा मतलब होंदा है लिख के पावानू प्रगट करना नाल चल दिंगा नहीं इना ते तुसी खास खास ते आन रखने आज वहुण द्वारे देख देख दे आपपा सोण कोशल दी सिख्या अपणी अगली जमात देविच पढ़नी आपा चार पाशाई कोशल आपपा पूरे शांदार करने एक एक प्रशन विच्छ चुण कि एक गला बहुत कम नियान एक आठा देख आपा दो के घला कीति हैं यह दी हाँ अजी हां भी सोण जोना हम लोना पढ़ना लिखना इसके करना ठीक है दोना दें हालता पाप्रगट कर दे यह दोना दिना आली गैड करदी है इसे गर देवेची साड़ा विचार वटांदरा जुड़िया होया ग्रेंड करना ते प्रकट करना ग्रेंड कर सकते हैं जी दो तरीके नाल प्रकट कर सकते हैं जी दो तरीके नाल देखलो जी सुनना ते पढ़ना सुनन ते पढ़न कोशला जेड़े एक रहन करन देवेच उन्देया ते बोलना ते लिखना ए उन्देया जी साड़े प्रगटा कोशल देवेच प्रगट जा प्रगटा लिख्या हूं देगी वरी एवी रखना तो सी त्यान देवेच थोड़ी जी गालनू हां जी हाँ पाशा दे दो रूपा पागाल की ते सी मौकी के ए साड़ा जी प्रमुक रूप है ते लिखी ता जड़ा गौन रूप है दोना रूपा दे होर भी नाम में लिखे सी मौकी करूप दा एक लिखे सी तो नियात्मक रूप अगले पही ते तो नियात्मक रूप ते जड़ लिखेत रूप दाने या सी मैं लिखेत दा मतलब दूजा जागोर्ण रूप जीदा नाम में दूजा लिखे आसी लिपीबाद रूप मौकिक रूप देवेचे सोड़ना ते बोलना दोनों होंदे है लिखत चालिपी बात देवेचे पढ़ना ते लिखना यह साथे दोनों रूप होंदे है आ देखलो जी पूरी गाला इच्छे अपा कलियर कीती सी ते ए गाला नो तुसी वे दियार थी है थोड़ा जाना गाला नो त्यान देवेचे रखना है यह जड़े साथे बेसिक कंसेप्ट है जड़े चार पाशाई काउशलां दे अंतर गाता अपा पढ़ने है क्योंकि उस तो बाद जड़े अंगली जमाता हो अपनी हैगी अपाशाई काउशलां दे जी देवेचे साथ तो पहला आपा सुणन काउशल बारे गाला करांगे ते सुणन काउशल देवेचे जड़े जड़े भी प्रेशन आंदे है सारे अपा फाइनल क्लियर कर दवाएंगे जल्दी मिड़े जी सत सिरी अकाल